किसान भाइयों, आज हम जिस तरबूज के खेत में आए हैं, यहाँ पर आपको तरबूज की तीन वैरायटी दिखाएंगे। करीब ये चार से पाँच एकड़ का खेत है और इसमें तरबूज की खेती पहली बार की गई है, जिसमें आप देख सकते हैं ये वाला काला तरबूज है और ये पीला तरबूज है। इसका वज़न आप देख सकते हैं कम से कम तीन से चार किलो का वज़न है। और पीछे हमारे खेत में तीनों वैरायटी की जो फ्लावरिंग है वो बहुत ही अच्छी आई है। और आगे से हम आपको दिखाएंगे कि हरे रंग का भी तरबूज की खेती की गई है। और जो हरा वाला तरबूज है उसको आपको हम तोड़ कर दिखाते हैं। जो उसका साइज़ है और जो उसका वज़न है वो आप देख सकते हैं, करीब चार से पाँच किलो का इसका वज़न है। तरबूज की जो तीनों वैरायटी हैं इनका हम अलग-अलग भाव जानेंगे कि जो किसान को इनका रेट मिलता है वो तीनों वैरायटी का अलग-अलग मिलता है या फिर एक ही रेट है। तीनों वैरायटी हैं वो कौन सी वैरायटी है तरबूज की, तरबूज की खेती इन्होंने कब की थी और तरबूज की खेती कैसे करनी चाहिए, जो इसकी पैदावार हुई है अब तक वो कितनी पैदावार हुई है, इसके बारे में हम किसान से बातचीत करते हैं। सर आपका शुभ नाम क्या
जी मेरा नाम सुनील वर्मा है।
है? सुनील जी, आपने जो तीन वैरायटी की तरबूज की खेती की है तो सबसे पहले हमारे किसान भाई जानना चाहते हैं कि ये तीनों वैरायटी कौन सी हैं?
जी हरी वाली वैरायटी जो है सरस्वती वैरायटी है, जो पीली वाली वैरायटी है विशाला वैरायटी है, काली वाली है किरण वैरायटी है।
यानी कि तीन वैरायटी जो आपने बताई है, सबसे पहले जो सरस्वती और विशाला और जो किरण, ये तीनों वैरायटी का जो आपका सर जो खेत है टोटल जितने में आपके तरबूज की खेती है, ये टोटल कितना खेत होगा?
जी। जी लगभग पाँच एकड़ खेत है हमारा।
पाँच एकड़। सर इसकी हार्वेस्टिंग अभी शुरू हुई है या इसमें सिर्फ फल निकला है?
जी दूसरी हार्वेस्टिंग कर रहे हैं आज हम।
दूसरी हार्वेस्टिंग। सर एक अनुमान आपका हम जानना चाहते हैं, जो पहली बार इसकी हार्वेस्टिंग हुई थी तो आपने कितना खेत बताया?
जी पाँच एकड़।
पाँच एकड़ में जो सर आपकी पहली हार्वेस्टिंग हुई थी वो कितनी हुई थी?
जी लगभग सौ कुंटल हार्वेस्टिंग किए थे।
पहली बार में।
जी।
सर और इसमें जो हम ये जानेंगे जो आपका तीनों वैरायटी का है, यानी कि हरे रंग का जिसमें तरबूज है और पीला भी है और काला भी है, जो किसान भाई हमारे देख रहे हैं वो जानना चाहते हैं कि जो इनका रेट मिलता है आपको मंडी में या जो रेट मिला है वो कौन सा रेट मिला है?
जी रेट की बात करें तो तीनों वैरायटियाँ का रेट रेट अलग अलग रहता है इसका।
जी।
जो सरस्वती वैरायटी है लगभग दस रुपये में बिकती है।
जो हरा वाला आपका तरबूज है उसका रेट क्या है?
जी दस रुपये, एक हज़ार रुपये प्रति कुंटल।
एक हज़ार रुपये प्रति कुंटल। और जो आपका पीले रंग का है इसका सर?
जी इसका पंद्रह सौ रुपये प्रति कुंटल।
जो आपका काले रंग का है इसका रेट क्या मिला?
जी इसका सात सौ रुपये प्रति कुंटल।
सात सौ रुपये। सबसे पहले जो आपने तरबूज की खेती की थी तो जो सर आपने खेत बनाया था उसमें आप देख रहे हैं जो आपका फल का साइज़ है, जो इसका वज़न है वो काफ़ी ही बढ़िया है और इसका कलर भी काफ़ी बेहतरीन है। तो सर आपने खेत की क्या तैयारी की थी?
जी सबसे पहले तो हम इसकी इसमें गोबर की खाद डलवाए चार ट्राली प्रति एकड़ के हिसाब से।
जी।
उसके बाद गोबर की खाद डालने के बाद फिर जुताई की हम। जुताई करने के बाद बेड बनवाए।
जी।
बेड के बाद फिर इसमें हम मल्चिंग डाल दिए।
जी।
मल्चिंग के बाद फिर करीब डेढ़ डेढ़ फीट पे हम छेद करके फिर इस पर बुआई की हम।
जी। तरबूज की खेती में जो सर सिंचाई का अहम रोल होता है, तो जो आपने अब तक सर सिंचाई की है वो कितनी बार की होगी?
ये लगभग आठ सिंचाई की हैं इसकी हम।
आठ सिंचाई। अच्छा, इसमें जो दवा का आपने इंतज़ाम किया था, समय समय पर जो कीड़े लग जाते हैं, अन्य बीमारियां होती हैं, उसके लिए आपने क्या उपाय किए?
जिसमें हम इमिडाक्लोप्रिड डालते हैं और फंजीसाइड में साफ दवा का स्प्रे करते हैं और सुंडी जो लगती है उसके लिए हम कोराजिन का स्प्रे करते हैं।
जी। जी। तो दूसरी हार्वेस्टिंग के बाद आपका अनुमान है कि जो आपकी पैदावार होनी है वो कितनी हो सकती है?
जी, दूसरी हार्वेस्टिंग में कम से कम तीन सौ कुंटल निकलेगा।
300 क्विंटल।
जी।
तो ये हमारे साथ किसान थे सुनील वर्मा जी, जो आपको तरबूज की खेती के बारे में बता रहे थे। इन्होंने तीन प्रकार के तरबूज की वैरायटी की खेती की थी, जिसमें से एक हरे रंग का था और एक काला और एक पीला। और जो दूसरी हार्वेस्टिंग होगी उसमें करीब 300 कुंटल पैदा होने का अनुमान है। तो हमारे साथ ये किसान थे जो आपको तरबूज की खेती के बारे में बता रहे थे। ऐसी ही वीडियो के लिए और जानकारी के लिए मिलते हैं फिर कभी अन्य वीडियो में।